तो देखेंगे टाइप्स ओप एंगल कोन के परकार जिसमें सबसे पहले जानेंगे नियून कोन जिसको बोलते है एक्वूट एंगल तुम लोग पहले से भी जानते होगे ये करते है जो जिरो डिगरी से बड़ा होता है एंगल और नाइटी डिगरी से छोटा जैसे करने का मतलब इस तरह से फिगर बना दी ये एंगल ठीटा है तीस डिगरी की हो सकता पैताली डिगरी की हो सकता इस तरह जिसमें सिटा बराबर नाइटी डिगरी होता है नेट देखेंगे अधीप कोल और प्यूब हो साथ अंगल जिसमें थीटा का मान होता है नाइटी से बड़ा और एक सो का सी से छोटा इसे ना देखेंगे ना बेत ना होता इससे जाज़े हैं कि माले के सो बीस डिगरी है तो इससी को में जाएक रहने अंगल के और भी अधी कोल अब नेश्ट देखेंगे जाएकर देखेंगे जाएकर रहते लिगल पाएकर आएकर रहें पाएकर रहें बाएकर रहें अंगल जिसमें एक रेखा पर जो कोन बनता है एक सो असी डिग्री के बराबर होता है उपर भी बन सकता है नीचे भी बन सकता है तो यहां तर बोलेंगे एंगल ए ओ बी बराबर एक सो असी डिग्री आगे हम लोग देखेंगे इस तरह से देखें चार्ट टाइक पर खूर पर्चमा देखेंगे उने रियुक तो खोड़ इसको बते है रिक नेक सी आएंगे है आज़ा कोन जो एक सब असी डिग्री से बढ़ा हो और तीन सब साथ से पोड़ा हो उसे रिजु कोन कहते है तो इसमें हम लोग देखेंगे जैसे इस तरह से एओ बी ले लिए इतना माले सबसी होता इस तरह से कोन मिला दी है है पर से तो सो माल लिए 20 डिग्री है तो दो सो बीडिग्री इसके इसके बीच में आता है इसलिए यह क्या होगा पुनर युकतिशूं यहां एंगिल आ और बी बराबर पुने रिखते कों नेस्ट देखेंगे आगे पूरे पूरने पॉर्म इसको बोलते हैं कम्प्लीक्ट आंगिल आंगल कि इस तरह से कोन जो बनाता है पूरा को ओधिक्टा इसे गड़ी भोंता है तो पूरा कों ने भूंता है फुरा काटा तब वह तीनसोग्ड़ी के खोन बनाता है तो यह तिनसोग्ड़ी के बराबर होता है इसको complete कहते है complete हो जाता है अब हम लोग देखेंगे next पूरे कोन पूरे कोन इसके कोती पूरे कोन नहीं कहते है जिसको इसको complete को जाता है कि को कमध्रे कर देखेंगे टेखेंगे तांटा है यहां पर एक कॉन की ले लिए यह और भी यहां पर सी ले लिए यह थीटा अगर है तो यह 90 माइनस थीटा कौन है दोनों को जोड़ते हैं तो माइनस और अलस थीटा कैंसिल यानि टोटल मिलके कितना डिगरी 90 डिगरी तो यहां पर दो बोन चल दोटल करके 90 डिगरी का कौन बना रहा है यानि वोलेंगे थीटा का पूरा को 90 माइनस थीटा है यानि 30 डिगरी अगर इसको मान ले तो 90 माइनस 30 यानि कि 30 डिगरी का कौन कितना हो जाएगा साथ डिग्री इस तरह से तो लेंगे आपर थिटा का कुरेट कोर्ण 90 माइनस थिटा है यानि 30 डिग्री का कुरेट कोर्ण 90 माइनस 30 यानि 60 डिग्री होगा अगर यहां पर 45 लेते तो बोलते 45 का पूरा कुर्ण 25 डिग्री लेते तो 20 का पूरा कुर्ण 90 माइनस 20 यानि 70 डिग्री इस तरह से इस पर सवाल भी पूछता है सिंपल सवाल है वह कोन का मान बताए जो अपने पूरे कोन के मान का दुगना है देखो लिख रहे हैं वह कोन का मान ग्याद करें जो जो पूरे कोन के मान का दुगना है कि मान ग्याद दिया हुआ रहेगा तीज डिग्रे में से कोई नहीं इस तरह से तो जो पूर निकार है वह कौन मान लेना है तो यहाँ पर लिखेंगे मान की वह कोन बराबर थीटा इसलिए पूरे कोन परीभासा से क्या हुआ रहेगा थीटा का पूरे कोन नाइंटी माइनस थीटा अब प्रस्ना मुसर क्या पह रहा है कि वह कोन जो पूरे कोन के मान का दुगना है यानि वह कोन थीटा जो है यह पूरे कोन के मान का यह दुगना है यानि आपस में कैसे बराबर हो कर देब इसमें दो से बुना कर देगा यानि इतना इसको रशोल कर देगा तो ये नगवे दुने शवस्य तू ठीटा ना आजाएगा यानि माइनस इदर आ आजाएगा तो थीडिट ठीटा इसमें दुगना है यानि सवस्य बदाबर हो कित्मा साथ डिग्री यानि अंजर क्या हो जाएगा सिस्टीट डिग्री कि इस तरह के समय लिगे है नेश्ट देखेंगे दौसरा संपूरा को जिसको बोलते हैं सप्ली मेंडरी एंगर तो जिस तरह से वहां देखेंगे देखेंगे कोनों का योग नब्य डिग्री होता है उसी तरह से यहां पर दो कोनों का योग एक साओ असी डिग्री होगा तो बोलेंगे एक कोन दूसरे कोन का संपूरा कोन है यहां पर पिसाट डिग्री का संपूरा कोन कितना तो 120 डिग्री 180 माइनस का समझ गए इस तरह से लिखेंगे यहां थीटा का संपूरा कोन 180 माइनस थीटा होता यानि 70 डिग्री का संपूरा कोन 110 डिग्री होगा इस पर भी सवार इस तरह से कुछ ले सकते हैं ध्यान देंगे यह मिटारे मिटा रहे हैं आए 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 वह कोन का मान व्याद करें जो पूरे कोन का दुगना तथा संपूरे कोन का तीन गुना के बरागर को आए और सर्में ले ले लेते है साट डिगरी 120 डिगरी 550 डिगरी इस यहाँ पर वोशी के करद से माना कि यह है जिता इसलिए यहाँ पर ध्यान दो यह पूरे कोन का भी मिला रहे है याण पिछला वाला भी ट्रंसेप्ट ले ले रहे है और संपूरे कोन भी ले ले रहे है तो यहां दोब़ए कोन थिता है इसलिए की इसलिए कोन कितना होगा नाइंटी माइनस थिता परिमासा से यह वं सम पूρ अज़े कोन कितना हो तो 180 minus theta अब देखो प्रस्ना मसर क्या कह रहा पूरे कौन के 2 गुना यानि पूरे कौन के 2 गुना सम पूरे कौन के 3 गुने के बड़ावे है यानि इतना अब देखो इसको solve करेंगे 180 minus 2 theta पांसो चालिस दिग्री माइनस थिरी ठीटा इधर आएगा तो थिरी ठीटा प्रलस में तो इधर देगा तो पांसो चालिस में तेस्ट अशी नहटा लिए तो इतना हुद आएगा इस तरह से हम लोग कोन ही देखे हैं इसके आगे अब कोन का अश्टिंडर ओम बताएंगे वो पॉलीगोन जो इन भुजा के बावुज के कोनों का योग कैसे निकालते हैं ठीक है वाभी कोन के ही बारे में जानना होता है थोड़ा सवार कोन में देखेंगे हम लोग नेफ क्लास में समांतर बोजाओ के अंदर बने कोन जैसे संगत कोन एकांतर कोन अंतर कोन ये सब बेसिक इस्तमाल करते आना चाहिए तो कि इसी सब से आगे पिर सवाल बनेगा